जय श्री महाकाल, जय श्री महाकाल। आप सभी का आपके अपने चैनल में एक बार फिर से बहुत स्वागत है दोस्तों, आपका आभार है। अभी तक यदि आप चैनल से नहीं जुड़े हैं तो मैं आपसे एक छोटा सा निवेदन करना चाहता हूं कि आप चैनल को सब्सक्राइब करके चैनल से जुड़ जाइएगा। और कोई भी परेशानी तकलीफ हो तो स्क्रीन पर नंबर चल रहे हैं, आप व्हाट्सएप पे मैसेज छोड़ें, फ़ोन ना लगाए प्लीज़। वहाँ से आप अपॉइंटमेंट लें और वहाँ से मुझसे बात कर सकते हैं। भगवान से कुछ मांगे या ना मांगे, आपके मन में ये प्रश्न हमेशा खड़ा होता होगा। एक सवाल हम सबके मन में हमेशा आता है कि क्या हमें अपनी ज़रूरतों के लिए भगवान से कुछ मांगना चाहिए या ना मांगना चाहिए। इसमें अलग-अलग लोगों की अलग-अलग सोच है कि भगवान तो सर्वविदित हैं, ज्ञाता है, उनसे क्या मांगना चाहिए। और बहुत से लोगों का ये है कि ईश्वर हमारे पिता हैं, इस संसार को चलाने वाले हैं, तो हमें जो भी चाहिए हमें उनसे मांग लेना चाहिए। ये दो विचारधारा आमतौर पर लोगों में पाई जाती है, लेकिन हम आज एक विशेष चीज़ों पर बात करेंगे जो दो विद्वानों के या अलग-अलग विद्वानों के जो मत है उन पर तो हम बात करेंगे ही सही, लेकिन हमें क्या करना चाहिए हम उस पर भी बात करेंगे। तो वीडियो को आखिरी तक आप बने रखें। कुछ विद्वानों का मत है कि भगवान हमें जो भी देता है हमारी क्षमता और हैसियत के हिसाब से दे देता है, फिर उसमें उससे क्या मांगना, वो तो अंतर्यामी है, वो सब जानता है, उसमें कुछ भी छुपा नहीं है। हमारी अच्छाइयाँ और बुराइयों का रिकॉर्ड उसके पास है, उसे पता है कि आपको क्या देना है और क्या नहीं देना है। हमें निरंतर पूरी लगन और एकाग्रचित होकर मेहनत करते रहना चाहिए। फिर एक दिन जब उसे लगता है कि हमें देने का वक्त आ गया है तो हमें हमारी मेहनत का फल जरूर देता है, जिसे हम लोग भाग्य भी कह देते हैं और जिसे हम भाग्य का नाम रखते हैं। और कुछ विद्वानों का मत यह है कि हम, हमें उसने जन्म दिया है, सारे संसार का पालन पोषण करने वाला भगवान है, उसे न मांगे क्योंकि कर्म लोक में भेज दिया है हमें उसे, और कर्म करे, फल की चिंता न करे। वो दाता है, सबके कष्टों को हरने वाला है। भगवान से मांगने में कैसा हिचकिचाहट, वो किसी की भी झोली भर सकता है, रंग को राजा और राजा को रंग बना सकता है। तो उससे आशीर्वाद मांगना ही चाहिए, अपने बुरे कर्मों के लिए क्षमा मांगना चाहिए और अच्छे कर्मों के लिए आशीर्वाद मांगना चाहिए। पर मैं अपने निजी तौर पर यह मानता हूं दोस्तों कि इन विषयों पर विद्वानों के मत अपनी जगह है, विद्वानों के मत को मैं बिल्कुल सम्मान करता हूं, क्योंकि दोस्तों निष्कर्ष तो यही है कि आप चाहे भगवान से मांगे या ना मांगे, पर हमें सारे कर्मों के हिसाब उसके पास जरूर रहते हैं हमारे। इसलिए हमें सकारात्मक कर्म, अच्छे कर्म और कोई गलत कर्म न करें, हम न करें, इसके लिए हमें प्रेरणा ईश्वर से लेना चाहिए और उससे आशीर्वाद मांगना चाहिए कि कुछ हो या ना हो, हे ईश्वर तेरी कृपा हम पर रखना चाहिए। दोस्तों अगर आपको ये अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों के व्हाट्सएप ग्रुप में, दो चार व्हाट्सएप ग्रुप में से शेयर करें, इस वीडियो को लाइक करें और कमेंट्स में लिखिए जय श्री महाकाल। तो अच्छा लगा लाइक करें, शेयर करें। जय श्री महाकाल।